Hello friends, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं विशाल सर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। मेरे जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो सिलेबस में उनकी फर्स्ट वो सॉरी थर्ड यूनिट में जो पोइम्स हैं उनमें से मैं तीन पोइम पढ़ा चुका हूं और चौथी पोइम है आपकी एन एसे ऑन मैन, जिसको लिखा है अलेक्जेंडर पोप साहब ने। An essay on man Alexander Pope साहब ने इस पोइम को लिखा है। आज मैं आपको इस पोइम को समझाऊंगा और यहाँ मैं एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ मेरे बे स्टूडेंट जो कि सेकंड सेमेस्टर में की तैयारी कर रहे हैं, अगर उनको ऑनलाइन क्लास लेनी हो तो मैं ऑनलाइन क्लास पढ़ा रहा हूँ। अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है तो प्लीज़ कांटेक्ट करें और जो डिस्क्रिप्शन होगा उसमें मेरा मोबाइल नंबर आपको मिल जाएगा। आप मेरे मोबाइल नंबर पर डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हों तो। तो चलिए आज मैं आपको पोएम पढ़ाता हूँ एन एसे ऑन मैन। लेकिन इस पोएम को समझने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड समझिए। अलेक्जेंडर पोप साहब की अगर बात करें <clears throat> तो अंग्रेजी साहित्य में क्लासिकल एज जो हुई है उसके मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव पोइट रहे हैं अलेक्जेंडर पोप साहब। अलेक्जेंडर पोप ने इस एसे ऑन मैन की, एन एसे ऑन मैन की रचना जो की है आ, उस में एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल प्ले किया है एक व्यक्ति हुए जिनका नाम है हेनरी सेंट जॉन, जिसको कि लॉर्ड बॉलिंगब्रोक भी कहा जाता है, जो कि एक पॉलिटिकल और फिलोसफिकल राइटर थे। पोप साहब जॉन सेंट जॉन को अपना गाइड कहते थे, फिलोसफर कहते थे, फ्रेंड कहते थे और उन्हीं ने अलेक्जेंडर पोप को इस पोएम की रचना करने के लिए इंस्पायर किया है और साथ ही साथ इस पोएम के लिए मटेरियल भी प्रदान किया। अगर पोप साहब की इस पोएम की बात करें हम एन एसे ऑन मैन की, तो इसको इन्होंने चार एपिस्टल्स में लिखा है। फोर एपिस्टल्स में इस पोएम को लिखा गया है। इसके थ्री एपिस्टल्स जो हैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, वो पब्लिश हुए हैं 1733 में और चौथा एपिस्टल जो है वो पब्लिश हुआ है आपका 1734 में। अगर हम बात करें <clears throat> epistle first की, तो एपिस्टल फर्स्ट जो है वो मैन वो डील करता है man with respect to the universe. Epistle second की अगर हम बात करें तो एपिस्टल सेकंड जो है वो मैन इन हिमसेल्फ को व्यक्त करता है। एपिस्टल थर्ड जो है वो व्यक्त करता है स्टडीज़ मैन इन सोसाइटी, यानी कि और चौथा जो एपिस्टल है वो डिस्कस करता है man and his aims for happiness. और आपकी ये जो लाइंस हैं सिलेबस में वो एपिस्टल सेकंड से ली गई हैं, यानी कि एपिस्टल सेकंड आपके सिलेबस में प्रेस्क्राइब्ड है, ठीक है ना। तो अब मैं डायरेक्ट आपका पोएम स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए शुरू की चार लाइंस लिखा हुआ है, know then thyself, presume not God to scan, the proper study of mankind is man. कहने का मतलब अलेक्जेंडर पोप कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को सबसे पहला काम है कि वो अपने आप को जाने। प्रत्येक व्यक्ति के लिए सबसे पहला काम है कि वह अपने स्वयं को जानने का प्रयत्न करे। यदि वह व्यक्ति मानवता को समझना चाहता है तो सबसे पहले उसे मनुष्य को समझना होगा, अपने आप को समझना होगा, उसके बिहेवियर को समझना होगा, क्वालिटीज़ को समझना होगा, वीकनेसेस को समझना होगा, जब वो बहुत अधिक प्रसन्न हो या जब वो बहुत अधिक दुखी हो। Placed on this isthmus of a middle state, a being darkly wise and rudely great. लेखक कहता है कि वास्तविकता ये है कि मनुष्य जो है वह ईश्वर और जानवर दोनों के बीच, ईश्वर और मनुष्य, आप ये कह सकते हैं ईश्वर और मनुष्य को जोड़ने वाली, ईश्वर और जानवर को जोड़ने वाली कड़ी है। इसलिए मनुष्य जो है वह अच्छाइयों और बुराइयों का एक बंडल है। मनुष्य के अंदर ढेर सारी गुण हैं तो ढेर सारे अवगुण भी हैं। मनुष्य के पास परफेक्ट नॉलेज नहीं है, परफेक्ट पावर नहीं है, उसके बावजूद भी मनुष्य जो है वह अपने आप को महान और गौरवान्वित समझने की गलती कर बैठता है। ठीक, तो दोबारा समझिए, अलेक्जेंडर पोप कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को सबसे पहले अपने आप को जानना चाहिए। यदि वह व्यक्ति मानवता का अध्ययन करना चाहे तो ज़रूरी है कि वह मनुष्य का अध्ययन करे, उसके बिहेवियर का अध्ययन करे, उसके गुण, उसकी वीकनेसेस का अध्ययन करे, खासतौर से तब जब मनुष्य बहुत अधिक डिलाइटेड हो, खुश हो या बहुत अधिक दुखी हो। वास्तविकता में पोप कहते हैं कि मनुष्य जो है वह ईश्वर और जानवर को जोड़ने वाली कड़ी है, इसलिए मनुष्य जो है वो अच्छाइयों और बुराइयों का बंडल है। उसके पास परफेक्ट नॉलेज नहीं है, परफेक्ट पावर नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी मनुष्य जो है बड़ा गौरवान्वित महसूस करता है अपने आप को प्रदर्शित करने में। चलिए नेक्स्ट फोर लाइन हम बात करते हैं। आगे बात करते हैं पोप साहब, with too much knowledge for the sceptic side, with too much weakness for the stoic pride, he hangs between in doubt to act or rest, in doubt to dream himself a god or beast. Pope कहते हैं कि मनुष्य में कुछ कमियां हैं, कमियों को उजागर करते हैं। वो कहते हैं कि ये मनुष्य की आयरनी है कि वह डाउट्स के में सफ़र करता है, संदेह करता है, हालांकि उसके पास बहुत नॉलेज है। साथ ही साथ उस नॉलेज के बावजूद भी वह अपने मस्तिष्क को सच्चे ज्ञान से फिल करने में क्या रहता है, असफल रहता है। मनुष्य जो है वह वो अपने आप का जीवन जो है वो डाउट्स में गुजारता है कि वह आखिरकार क्या क्या करे, अपने आप को एक स्टोइक के रूप में ले या अपने आप को एक एपिक्यूरियन के रूप में ले। एक स्टोइक्स जो होता है वह अपने आप में आप कह सकते हैं स्टोइक पर्सन वो होता है जो कि प्लेजर को छोड़ने का कार्य करता है, जबकि एपिक्यूरियन वो व्यक्ति होता है जो कि उनमें खोया रहता है, प्लेजर में खोया रहता है। मनुष्य जो है वह इस बात में सफल नहीं हो पाता, ये सोचने में सफल नहीं हो पाता कि वह ईश्वर है या जानवर है। वह यही सब सोचता रहता है और वह सोचता अपने आप को ईश्वर की तरह है, लेकिन कर्म वो करता है आप कह सकते हैं एक जानवर की तरह। ठीक, तो फिर से समझिए लेखक क्या कहता है। लेखक कहता है, पोप साहब कहते हैं कि मनुष्य जो है उसके जीवन की ये आयरनी है कि वह अपने पूरे जीवन भर डाउट में रहता है। हालांकि उसके पास ढेर सारी नॉलेज रहती है, लेकिन वह नॉलेज भी उसके मस्तिष्क को सच्चे ज्ञान को प्राप्त करने से रोकती है। ठीक, वह डिसाइड नहीं कर पाता कि वह अपना जीवन स्टोइक की तरह जिए या एक एपिक्यूरियन की तरह जिए, क्योंकि स्टोइक वो पर्सन होता है जो कि सभी प्लेजर्स को त्यागने का कार्य करता है, जबकि एपिक्यूरियन वो व्यक्ति होता है जो कि सिर्फ और सिर्फ प्लेजर में खोया रहता है। मनुष्य जो है वह ये डिसाइड नहीं कर पाता कि वह ईश्वर है या जानवर है। ठीक, वह अपने आप को ईश्वर की तरह सोचने का प्रयास करता है, लेकिन कर्म कैसे करता है, एक जानवर की तरह। नेक्स्ट फोर लाइन है, in doubt his mind or body to prefer, in doubt his mind or body to prefer, born but to die and reasoning but to err, alike in ignorance his reason such, whether he thinks too little or too much. आगे पोप साहब कहते हैं कि मनुष्य जो है वो ढेर सारी कन्फ्यूजन से सफ़र करता है। वह नहीं जानता कि उसका शरीर सुपीरियर है या उसकी आत्मा सुपीरियर है, उसकी सोल सुपीरियर है। मनुष्य जो है वो सोचता है कि वह मरने के लिए बना है। अगर वो मतलब मनुष्य के लिए आगे वो कहते हैं कि अगर मनुष्य जो है वो बहुत अधिक ज्ञाता है वो, ठीक, या ज़्यादा सोच विचार करने वाला ना हो, ठीक, तो या वह फेलियर हो, तो ये सब क्वालिटीज़ मनुष्य की हैं। इसलिए ज़रूरी ये है कि मनुष्य जो है उसमें एक ज्ञान होना चाहिए, एक चीज़ उसको प्राप्त करनी चाहिए, वो है इम्प्रूव सेल्फ नॉलेज। यानी कि मनुष्य को हमेशा अपनी स्वयं का ज्ञान जो है उसको इम्प्रूव करते रहना चाहिए रीज़न के आधार पर, और जो इग्नोरेंस है उसका त्याग कर देना चाहिए। तो लेखक कहता है कि मनुष्य जो है वह हमेशा इस डाउट में बना रहता है कि वह अपने मस्तिष्क यानी कि आत्मा को प्रेफर करे या अपनी शरीर को प्रेफर करे। मनुष्य सोचता है कि उसका जन्म मृत्यु के लिए बना है, ठीक, यानी कि उसको एक ना एक दिन मरना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर व्यक्ति बहुत अधिक बुद्धिमान है, चाहे व्यक्ति बहुत अधिक सोच विचार करने वाला है या नहीं भी है, या मनुष्य जीवन में असफलता को प्राप्त करता है, ये इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट ये है कि व्यक्ति जो है वह अपनी सेल्फ नॉलेज को इम्प्रूव करते रहे, काय के आधार पर, रीज़न के आधार पर, और साथ ही साथ इग्नोरेंस का त्याग करता रहे। नेक्स्ट लाइन्स हैं आपकी। लेखक कहता है, chaos of thought and passion all confused, still by himself abused और disabused, created half to rise and half to fall, great lord of all things yet a prey to all. आगे वो कहते हैं पोप साहब कि मनुष्य जो है वो बहुत अधिक कंफ्यूज रहता है और उसके जो विचार हैं, फीलिंग्स हैं, वो भी कंफ्यूज रहती हैं। मनुष्य ऐसी स्थिति में अपने स्वयं का दुश्मन बन जाता है और अपने ही प्रयासों को धोखा देता है। जरा सी सक्सेस प्राप्त होने पर वो बहुत गौरवान्वित हो जाता है, केयरलेस हो जाता है और जो फाइनल सक्सेस है उसको प्राप्त करने में असफल हो जाता है। साथ ही साथ पोप साहब कहते हैं कि मनुष्य जो है वो सभी फोर्सेस का मालिक है, लेकिन उसके बावजूद भी वह बार बार रियून्ड होता रहता है, बर्बाद होता रहता है। आगे लाइन लिखी है, sole जज of truth, sole जज of truth in endless error hurled, the glory jest and riddle of the world. लेखक कहता है कि मनुष्य जो है वो अपने ज्ञान पर घमंड करता है, तभी बार बार गलतियां करता है, वह प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसके बावजूद भी वह जानता है कि मनुष्य को ईश्वर ने बेस्ट क्रिएशन बनाया है, लेकिन उसके बावजूद भी मनुष्य जो है वो मूर्खों की तरह कार्य करता है, मूर्खों की तरह कार्य करता है, मूर्खों की तरह असफल होता है। फिर से समझिए ये पोप साहब क्या कहते हैं। अलेक्जेंडर पोप कहते हैं कि मैन जो, मनुष्य जो है वह पूरे जीवन भर कंफ्यूज बना रहता है। अपने विचारों में भी, अपनी फीलिंग्स में भी वह स्वयं का दुश्मन बन जाता है और अपने प्रयासों को ही धोखा देता है। थोड़ी सी सफलता प्राप्त होने पर मनुष्य बहुत गौरवान्वित महसूस करने लगता है, केयरलेस हो जाता है और इसी कारण से वह फाइनल सक्सेस प्राप्त नहीं कर पाता। मनुष्य जो है हालांकि इस अपने आप को बर्बाद करता है, इसी कंडीशन में ही बार बार बर्बाद करता है। उसे अपने ज्ञान पर आप कह सकते हैं घमंड रहता है, इसलिए वह बार बार गलतियां करता है। वह अपने इस घमंड के कारण बार बार प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है और वह भूल जाता है कि ईश्वर ने मनुष्य को बेस्ट क्रिएशन बनाया है, लेकिन उसके बावजूद भी वह मूर्खों की तरह कार्य करता है और असफल होता है। अगली लाइन से आपकी आगे पोप साहब कहते हैं, Go wondrous creature, mount where science guides, go measure earth, weigh air and state the tides, instruct the planets, instruct the planets in what orbs to run, correct old time and regulate the sun. फिर समझ लाइन क्या है, Go wondrous creature, mount where science guides, go measure earth, weigh air and state the tides, instruct the planets in what orbs to run, correct old time and regulate the sun. यानी कि पोप साहब के अनुसार मनुष्य एक वंडरफुल क्रिएचर है, उसको आगे बढ़ना चाहिए, प्रोग्रेस करनी चाहिए और प्रोग्रेस करने के लिए उसको महान ऊंचाइयों को प्राप्त करना चाहिए और ये महान ऊंचाइयां वो प्राप्त कर सकता है विज्ञान के सहायता से। विज्ञान की सहायता से मनुष्य को पृथ्वी के प्रत्येक पात्र मतलब पार्ट को आप कह सकते हैं सर्च करना चाहिए, हवा में फियरलेसली उड़ना चाहिए, वॉक करनी चाहिए और समुद्र की ऊंची लहरों पर तैरना चाहिए। विज्ञान की सहायता से मनुष्य जो है वो प्लैनेट्स पर राज्य कर सकता है, उनको कमांड कर सकता है, मनुष्य नॉलेज इम्प्रूव कर सकता है और एंशिएंट टाइम की पावर प्राप्त कर सकता है। मनुष्य जो है वह सफलता प्राप्त कर सकता है लगातार मूवमेंट करके। जिस प्रकार से सूर्य जो है वह दिन और रात देता है, उसी प्रकार से ज्ञान जो है वह मनुष्य को सफलता प्राप्त करवा सकता है। तो देखिए बहुत अच्छी लाइन्स हैं। लेखक कहता है कि मनुष्य को हमेशा प्रोग्रेस करने के लिए आगे बढ़ता रहना चाहिए और प्रोग्रेस प्राप्त करने के लिए उसको ऊंची हाइट्स पर जाना चाहिए with the help of science, विज्ञान के साथ। ये पोएम तब लिखी गई थी, with the help of science he should search each and every part of earth, यानी कि विज्ञान की सहायता से उसको पृथ्वी के प्रत्येक पार्ट को खोजना चाहिए, उस फ्लाई फियरलेस इन एयर, हवा में बिना किसी भय के उड़ना चाहिए। तो ये पोएम तब लिखी गई जब एरोप्लेन नहीं बना था, लेकिन साइंस, पोप का मानना था कि साइंस की मदद से एक ना एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि मनुष्य हवा में उड़ेगा। वो सही भी हुआ।
हाई वेव्स के ऊपर मनुष्य वॉक करेगा, सही हुआ, बड़े बड़े जहाज बने। विज्ञान की सहायता से मनुष्य जो है वो प्लेनेट्स पर आ, शासन करता है, कमांड देयर मूवमेंट। और आप इतना ही नहीं, मूवमेंट, इनके मूवमेंट को कमांड भी करने लगा है। जो आज वर्तमान में हो रहा है उसके बारे में पहले ही लिख दिया पोप साहब ने। मनुष्य जो है वो अपनी नॉलेज को इम्प्रूव कर सकता है विज्ञान की मदद से। मनुष्य सफलता प्राप्त कर सकता है। जिस प्रकार से सन जो है डे और नाइट देता है, उसी प्रकार से मनुष्य जो है वह अपने ज्ञान को प्राप्त और ज्ञान को बढ़ा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली लाइन है, go soar with Plato's the imperial sphere to the first good, first perfect and first fair, और tread the mazy round his followers trod and quieting sense call imitating God, and Eastern priest in giddy circles run and turn their heads to imitate the sun. देखिए बड़ी अच्छी लाइन है। पोप साहब कहते हैं कि मनुष्य को प्लेटो के विचारों के साथ प्रोग्रेस करनी चाहिए, क्योंकि प्लेटो साहब का मानना था कि ये फिजिकल वर्ल्ड जो है वो अवास्तविक है और सिर्फ और सिर्फ भ्रम है। मनुष्य को समझना चाहिए कि प्लेटो की फिलॉसफी जो है वह आत्मा को प्रदर्शित करती है, विचारों की थ्योरी को व्यक्त करती है। प्लेटो की जो थ्योरी है वह आत्मा की मिस्टिकल अप्रोच को शो करती है, ना कि मटेरियल वर्ल्ड को। इनकी जो थ्योरी है प्लेटो साहब की, वो आइडिया रेफर करती है कि विश्वास जो है इस मटेरियल वर्ल्ड पर वह रियल नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक कल्पना है। ठीक, मनुष्य जो है उसको का प्राइमरी आइडिया है कि सबसे पहले वह जहाँ अच्छा करना हो वहाँ प्रथम हो, अच्छाई करने में प्रथम हो, फर्स्ट परफेक्ट, यानी कि वह परफेक्शन में भी फर्स्ट रहे, द फर्स्ट फेयर, भलाई करने में भी फर्स्ट रहे, बट रिमेन्स इनविजिबल, लेकिन इतना सब कुछ करने के बावजूद भी वह क्या रहे, इनविजिबल रहे, यानी कि अपना प्रदर्शन ना करे। ठीक, साथ ही साथ वो कहता है an Eastern priest in giddy circles run and turn their heads to imitate the sun. कहने का मतलब पोप साहब कहते हैं कि मनुष्य जो है वह अपनी एनर्जी वेस्ट करता है फिजूल में, मूर्खतापूर्ण कॉम्प्लेक्स तरीकों से इस फिजिकल वर्ल्ड में, और साथ ही साथ इम्परफेक्ट नॉलेज प्राप्त करने के बावजूद भी उसमें सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की भावना आ जाती है और मनुष्य जो है वो अपने आप को दूसरा ईश्वर समझने लगता है। ईस्टर्न फिलोसफर जो हैं वो इग्नोरेंट पीपल को स्पिरिचुअल नॉलेज जो है, यानी कि जो आपका स्पिरिचुअल ज्ञान होता है, <clears throat> आध्यात्मिक ज्ञान होता है उससे मस्तिष्क को भरने का काम करती है। कौन सी फिलॉसफी? ईस्टर्न फिलॉसफी। यानी कि ईस्टर्न फिलोसफर जो हैं वह इग्नोरेंट पीपल के मस्तिष्क को स्पिरिचुअल नॉलेज से भरने का काम करते हैं, इसलिए हमें ईस्टर्न फिलॉसफी को प्राप्त करना चाहिए। लास्ट की दो लाइंस हैं जो इस पोएम की, वो हैं go teach eternal wisdom how to rule, then drop into thyself and be a fool. Go teach eternal wisdom how to rule, then drop into thyself and be a fool. Pope कहते हैं कि मनुष्य को इटर्नल विजडम सिखानी चाहिए सभी इग्नोरेंट पीपल को। सच्चा ज्ञान जो है वो इसमें है कि how to rule the self, यानी कि अपने आप पर शासन कैसे किया जाए। दूसरों पर शासन करना ये सच्चा ज्ञान नहीं है, खुद पर शासन करना ये सच्चा ज्ञान है। पहले ये प्राप्त कर लीजिए कि खुद पर शासन कैसे किया जाए। दूसरों को सिखाने से पहले सबसे पहले मनुष्य को अपने आंतरिक मन को सीख देनी चाहिए। अपनी स्वयं की इग्नोरेंस जो है मनुष्य के मन में उसको जज करना चाहिए। और लेखक कहता है कि वह व्यक्ति कभी दूसरों पर कंट्रोल नहीं कर सकता जो कि अपने ऊपर कमांड नहीं कर सकता। यानी कि the person who fails in controlling his own senses may never command the world. यानी कि वह व्यक्ति जो कि अपनी सेंसेस को कंट्रोल नहीं कर सकता, ऐसा व्यक्ति कभी इस संसार पर कमांड नहीं कर सकता। तो ये खूबसूरत सी पोएम है जो कि पोप साहब की फिलॉसफी को दर्शाती है, an essay on man epistle second, जो कि आपके सिलेबस का है। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा होगा। यदि आपको पोएम पसंद आई हो, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट अवश्य करिए। और यदि अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।